विश्व बॉक्सिंग चैंपियन nikhat zareen, जिनकी जीत पर बधाईयां तो आईं, लेकिन इनाम के लिए सरकारों की तिजोरियां खुलने में काफ़ी वक्त लग गया. तब जब भारत के विश्व विजेता खिलाड़ियों पर पैसों की बारिश होती रही है और आगे भी होगी. निख़त ने उन्नीस मई को तुर्की में आयोजित विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप की बावन किलो प्रतिस्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता था और इसी के साथ वर्ल्ड चैंपियनशिप का खिताब भी. लेकिन निख़त के हिस्से में वो धनवर्षा नहीं आई जो दूसरे खिलाड़ियों पर होती रही है. मुस्लिम समाज ने जोर शोर के साथ सरकारों से इसका शिकवा किया, भेदभाव के आरोप लगाए और मुखर होकर आवाजें उठाईं. देर से ही सही, कम से कम राज्य सरकार को ये आवाजें सुनाई तो दी. Telangana के मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव ने nikhat zareen को दो करोड़ रुपए का कैश प्राइज और हैदराबाद के सबसे पॉश इलाके जुबली हिल्स या बंजारा हिल्स में मकान देने का ऐलान किया है. इस सम्मान की घोषणा ऐसे वक्त हुई है जब nikhat zareen प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करने पहुंची थी. एक जून को निख़त पीएम से मिली तो उसी दिन Telangana के सीएम ने पुरस्कार का ऐलान कर दिया. आप ये भी सोच सकते हैं कि चंद्रशेखर राव निख़त को पुरस्कार देने के लिए शायद इसी मुलाकात के इंतजार में थे. एक हकीकत ये भी है, वो ये कि निख़त के world boxing champion बनने के बाद जब मुस्लिम समाज सरकारों से उन्हें सम्मान देने में अनदेखी के आरोप लगा रहा था, उसी बीच सोशल मीडिया पर एक फेक पोस्ट नाचने लगी, इस दावे के साथ कि Telangana सरकार ने nikhat zareen को पचास लाख रुपए का प्राइज दिया है. यहां तक कि हैदराबाद के सांसद असदुद्दीन ओवैसी के एक ट्वीट के जरिए इसे सच साबित करने की कोशिश भी हुई. जाहिर है कि सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर घूमने के बाद ये पोस्ट मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की पार्टी के नेताओं तक भी पहुंची होगी. ऐसे हालात में देर सवेर ही सही राज्य सरकार द्वारा उन्हें सम्मानित किया जाना तो तय था, इसलिए भी क्योंकि Telangana चुनाव की प्रक्रिया में आगे बढ़ रहा है. खैर, निख़त को राज्य सरकार से उनका हक मिल गया है जिसकी वो हकदार थी, लेकिन केंद्र सरकार के हिस्से का हक अभी भी नहीं मिला है. निख़त ने भारत का नाम रोशन किया है, जो हर देशवासी के लिए फख्र की बात है. वो उन लाखों लड़कियों के लिए हौसला बनकर उभरी हैं जो दिन रात संघर्ष करके भारत के लिए मेडल जीतना चाहती हैं. निख़त भी उन्हीं में से एक हैं. हैदराबाद में रहती हैं, इससे पहले जूनियर बॉक्सिंग चैंपियन रह चुकी हैं और अब ओलंपिक में गोल्ड जीतने के लिए दिन रात संघर्ष में जुटी हैं. इसलिए ऐसे खिलाड़ियों को उनका हक देने में जब देरी होती है तो पल भर के लिए मायूसी तो उन्हें भी होती होगी, बेशक वे कभी इसका इजहार ना कर पाएं. nikhat zareen के लिए आवाज़ उठाने वाले और उन्हें उनका हक देने वाली Telangana सरकार दोनों ने खिलाड़ियों और स्पोर्ट्स का मान रख लिया है.